PG welcome see you in PG point. कैसे हैं आपसे पहले तो आज ये बताइए। ओके ठीक है तो आपको आज ये कमेंट सेक्शन में लिखना है कि आप सब कैसे हैं। और जैसे कि आपको पता है कि आपके चैनल पर बीएड की रेगुलर क्लासेस चल रही हैं, जो भी UP B.Ed से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट आती है उसके विषय में आपको जानकारी मिलती रहती है वीडियो के माध्यम से, ठीक है। और अगर आपको इन सब क्लासेस का पीडीएफ चाहिए ना तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाइए। अब मैम वो कैसे जुड़ूँ, तो देखिए टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन जहाँ पे आप कमेंट करते हैं ना वहाँ पर भी मिल जाएगा, एक अबाउट सेक्शन होता है ना लास्ट में, वहाँ जा करके मिल जाएगा। और हाँ आपको बता दें कि आपके चैनल को कम्युनिटी टैब मिल चुका है, तो कम्युनिटी टैब आप चेक करते रहा करिए, वहाँ मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछती हूँ जनरल, और कुछ दिन के बाद से क्वेश्चन आंसर सीरीज बहुत जल्दी शुरू करेंगे। देखिए ये आज आपके इंडियन थिंकर जो आपके सिलेबस में है जे कृष्णमूर्ति, उनके विषय में पढ़ेंगे, और उसके बाद में कल से हम लोग किसके विषय में पढ़ेंगे, तो जो वेस्टर्न एजुकेशनल या वेस्टर्न फिलोसोफर थिंकर्स रहे, जैसे प्लेटो हो गए, रूसो हो गए, इन सब के विषय में, ठीक है। सो किसी के बारे में जानना भी बहुत अच्छा होता है और उनके क्या विचार हैं, सोचो इन्होंने जो इनके जीवन के कितने अच्छे विचार होंगे, इन्होंने अपना पूरा जीवन जिया है, तो उससे हम लोग सोचो कि सिर्फ ये मत सोचो कि हमें पढ़ने के लिए कर रहे हैं, उनसे सीखो। पता है किसी दूसरे से आप सीख रहे हैं कुछ, ये बहुत अच्छी बात होती है। सोचिए इनका लाइफ एक्सपीरियंस कितना अच्छा होगा, आप उन सब चीज़ों को अभी नहीं देख पाए, आप अभी छोटे हैं, है ना, तो उनकी भी बातों से सीखना है। आप पढ़ने के लिए के साथ साथ सोचिए कि मैं कुछ सीखने जा रहा हूँ अपनी लाइफ में, इसलिए भी पढ़िए, है ना। सो आइए पढ़ते हैं आज का जीवन परिचय, और उसके बाद में बीच बीच में आपको कुछ और ये बढ़िया बढ़िया बातें बताते रहेंगे, और साथ में अंत में एक विशेष सूचना भी देनी है, सो वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा। और हाँ, कौन सा बच्चा कितनी देर तक क्लास कर रहा है मुझे सब पता चलता रहता है, मेरे पास पूरी स्टैटिक्स है। और अगर आप लोग ऐसे बीच बीच में क्लास छोड़ के जाएंगे ना तो वॉट लगा दूंगी किसी दिन। देखिए जे कृष्ण, हाँ क्लास नहीं बंद करेंगे क्योंकि पढ़ने वाले बच्चों को तो क्लास रेगुलर चाहिए, है ना, जो नहीं पढ़ेंगे उनकी जो है हम पिटाई कर देंगे, है ना। देखिए जे कृष्णमूर्ति का जन्म 11 मई सन अठारह सौ पंचानबे में कहाँ हुआ था, तो आंध्र प्रदेश के चित्तूर जिले के एक छोटे से कस्बे मदनापल्ली में हुआ। इनकी माता जिद्द संजीवम्मा का एक धर्मपरायण मृदुभाषी स्त्री थी। इनके पिता जिद्दू नारायण एक अवकाश प्राप्त सिविल सर्वेंट के साथ साथ पुराने थियोसोफिस्ट भी थे। दस वर्ष की आयु में ही इनकी माता का देहावसान हो गया। इनके पिता सन 1908 में श्रीमती एनी बेसेंट के आमंत्रण पर मद्रास के उड्यार में स्थित थियोसोफिकल सोसाइटी के परिसर में रहने लगे। श्रीमती बेसेंट और थियोसोफिकल सोसाइटी के प्रमुख प्रमुखों को जे कृष्णमूर्ति में वह विशिष्ट लक्षण दिखे हैं जो एक विश्व गुरु में होते हैं। श्रीमती बेसेंट द्वारा किशोरावस्था में ही जे कृष्णमूर्ति को गोद लेकर उनकी परवरिश पूर्णतया धर्म और अध्यात्म से ओत प्रोत परिवेश में की गई। उनकी संपूर्ण शिक्षा इंग्लैंड में हुई। सन 1920 में पेरिस गए और फ्रेंच भाषा में कुशलता प्राप्त की। सन 1920 में एनी बेसेंट उन्हें उड़ियार वापस ले आई। ठीक, अब देखिए आपको एक बात बताएं ना आज, देखिए अब आ रही है दीपावली, है ना, तो सब सीधी सी बात है छुट्टी चाहिए होगी। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी क्लासेस रेगुलर चलें तो आप ये कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, तो मैं आपकी क्लासेस नहीं बंद करूंगी। और पहली बात तो ये मुझे नहीं लगता कि देखिए पाँच बजे से क्लासेस होती है, मान लीजिए पाँच बजे आप बिजी हैं, पता चले डिया जो लड़कियां वो दिवाली में बत्तियां लगा रही हैं, है ना, और बढ़िया घर की साफ़ सफाई कर रही हैं, सजा रही हैं, लड़के आराम से बढ़िया बालकनी में झालर लगा रहे हैं, सामान लेने जा रहे हैं। तो अगर अगर आपको ये सब काम है तो कोई बात नहीं, सबके घर पे काम होते हैं भाई, हैं दिवाली है आखिर, तो सेलिब्रेशन तो बनता ही है। और बिल्कुल सेलिब्रेशन करिए, यही एक एज है। और या ये कह लीजिए कि हर एक चीज़ को जीना चाहिए जीवन में, है ना, क्योंकि हर मोमेंट्स हर बार नहीं आते। तो देखिए क्लासेस मान लीजिए आप पाँच बजे नहीं देख पा रहे हैं, अगर आप कहेंगे कि मैम क्लास करिए तो हम कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, एक दो दिन कल का समय है आपके पास, आज और कल का, ठीक, तो हम क्लास ज़रूर कर लेंगे। और साथ में क्या करेंगे, आप अगर नहीं उस समय अवेलेबल है तो बाद में देख लीजिएगा, तो हम आपकी क्लास लगा देंगे, ठीक। तो मेरे ऊपर भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, तो बहुत अच्छे से बता दीजिएगा अगर आपको क्लास चाहिए तो ठीक है, छुट्टी चाहिए तो ठीक है, ठीक। अब देखिए जे कृष्णमूर्ति ने किसी जाति, राष्ट्रीयता अथवा धर्म में अपनी निष्ठा व्यक्त नहीं की और ना ही वे किसी परंपरा से आबद्ध रहे। सन 1922 में श्री कृष्णमूर्ति किन्हीं गहरी आध्यात्मिक अनुभूतियों से होकर गुजरे और उन्हें उस करुणा का स्पर्श हुआ जिसके बारे में उन्होंने स्वयं कहा था क्या कि वो करुणा सारे दुख कष्टों को हर लेती है। वह इस अनुभूति के साथ ही मानव कल्याण के लिए उठ खड़े हुए और मनुष्य के दुखों से मुक्ति का मार्ग दिखाने लगे। अब देखो, अब इनके विषय में तो पढ़ना भाई बहुत जरूरी है, क्योंकि सबके जीवन में कोई ना कोई दुख तो है। क्यों बताइए, आप लोगों के जीवन में है क्या कोई दुख? अब है, अब तो बीएड की क्लासेस भी मिल रही हैं आपको घर बैठे यूट्यूब पे, अब इससे ज़्यादा क्या दुख होगा बताओ फटाफट से। अगर कोई दुख है तो हमको बताइएगा, सब दुख दूर हो जाएंगे आज की आपकी इस क्लास से। उन्होंने सत्य के मित्र और सत्य के मित्र और प्रेमी की भूमिका निभाई, लेकिन स्वयं को भी धर्म गुरु के रूप में नहीं रखा। उन्होंने जो भी कहा वह उनकी अंतर्दृष्टि का संप्रेषण था। जे कृष्णमूर्ति ने दर्शन शास्त्र की किसी नई पद्धति या प्रणाली की व्याख्या नहीं की, बल्कि मनुष्य की रोजमर्रा की जिंदगी से ही भ्रष्ट और हिंसापूर्ण समाज की चुनौतियों, मनुष्य की सुरक्षा और सुख की खोज की। भय, दुख, क्रोध जैसे विषयों पर ही कहा। उन्होंने दैनिक जीवन में ध्यान के यथार्थ स्वरूप, धार्मिकता के बारे में बताया। उन्होंने विश्व के प्रत्येक मानव जीवन में उस अमूल्य परिवर्तन की बात कही जिससे मानवता की वास्तविक प्रगति और उन्मुख हुआ जा सके। उन्होंने इस बात पर बल दिया कि मनुष्य की वैयक्तिक और सामाजिक चेतना दो भिन्न विभिन्न चीज़ों से बनी, विभिन्न चीज़ें नहीं, जैसे पिंड में ही ब्रह्मांड है को समझाया। उनके अनुसार हमारे अंदर ही पूरा, यानी हमारे अंदर ही पूरी मानव जाति एवं पूरा विश्व प्रतिबिंबित है। समझिए, बहुत गहराई से बातें कही गई हैं, सो प्लीज़ बहुत अच्छे से समझिएगा, ये मत सोचिए सिर्फ लिखना है, आप इसको अपनी लाइफ में भी फॉलो करिए ना, बहुत सारे चेंजेस आएंगे, ठीक। जे कृष्णमूर्ति ने भारत, इंग्लैंड और अमेरिका में विशेष प्रकार के स्कूल स्थापित किए। उन्होंने कृष्णमूर्ति फाउंडेशन की स्थापना की जो आज भी मानव कल्याण के कार्यों में तत्पर है। सत्रह फरवरी सन उन्नीस में कैलिफ़ोर्निया में इनका देहावसान हो गया। जे कृष्णमूर्ति की प्रमुख रचनाएँ, अब ये आपको बहुत अच्छे से पूरा एकदम अच्छे से प्रॉपर लिख लीजिएगा कहीं पे कि या स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जे कृष्णमूर्ति ने अपने विचारों का संकलन अपनी रचनाओं में किया। मूल रचना अंग्रेजी भाषा में है, परंतु इसका अनुवाद विभिन्न भाषाओं तमिल, तेलुगु, मलयालम, मराठी, गुजराती एवं बंगाली में उपलब्ध है। हिंदी में अनुवादित उनकी कुछ रचनाएं निम्नलिखित है। पहली, हिंसा से परे ज्ञान से मुक्ति, ध्यान, प्रथम एवं अंतिम मुक्ति, आंतरिक प्रस्फुटन तथा शिक्षा एवं जीवन का तात्पर्य, शिक्षा संवाद, परंपरा जिसने अपनी आत्मा खो दी, जीवन की पुस्तक और आमूल क्रांति की आवश्यकता। देखिए, जे कृष्णमूर्ति के कुछ दार्शनिक चिंतन थे, कुछ फिलोसॉफिकल थॉट्स से थे। आइए जानते हैं क्या कि किसी दार्शनिक विचारधारा अथवा दार्शनिक संप्रदाय की व्याख्या नहीं की, परंतु उन्होंने मानवतावाद को आधार मानकर मानव के कल्याण पर बल दिया। उनके अनुसार वास्तविक दर्शन है वह है, क्या है तो याद रखिएगा, जो हमारे में सत्य जीवन एवं प्रज्ञा के लिए प्रेम जागृत करता है। उनके अनुसार बाहरी एवं आंतरिक जगत में होने वाले प्रत्येक स्पंदन का प्रतिक्षण का प्रतिक्षण बोध होना ही दर्शन। इनके दार्शनिक चिंतन को तत्वों एवं विचारों के निम्न प्रकार से समझा जा सकता है। पहला आपका तत्व विचार यानी मेटाफिजिकल थॉट्स में क्या बताया कि इनका मानना था कि जीवन विभाजित नहीं हो सकता, वह एक अनंत प्रवाह है, अर्थात जीवन एक अखंड सत्ता है और उसको विखंडित नहीं किया जा सकता है। यही वास्तविक है, सत्य और जीवन की सत्ता है। एक धार्मिक परिवेश में परवरिश होने के कारण उनमें धार्मिक भावना की झलक स्पष्ट दिखाई पड़ती थी। वे ईश्वरीय सत्ता में विश्वास करते थे, परंतु उसके स्वरूप को अलग ही मानते थे। उनका मानना था कि ईश्वर की सत्ता की अनुभूति को विचारों द्वारा संप्रेषित नहीं किया जा सकता। उनका मानना था कि सत्य या ईश्वर कालातीत है, उसे मंदिरों में बंद नहीं किया जा सकता और उसे ना ही देखा जा सकता है। वह सर्वत्र विद्यमान है तथा परम मौन की अवस्था में स्वयं ही उपस्थित हो जाता है। उन्होंने प्रेम और सबसे अधिक उन्होंने प्रेम पर सबसे अधिक बल दिया। किस पे? तो प्रेम पर, स्नेह पर। उनका मानना था कि व्यक्ति के अंदर प्रेम उत्पन्न करने के लिए आत्मज्ञान और आत्मबोध अवश्य है, मतलब आवश्यक यानी जरूरी है। देखिए प्रेम क्या है, प्रेम ये नहीं है कि आप अब आप मेरे कहने का मतलब तो समझ जाइए प्रेम क्या है। चलो थोड़ी सी इस पर भी बात कर लेते हैं। प्रेम जो शब्द है ना, ये अपने आप में ही एक अल्टीमेट शब्द है और इसकी व्याख्या करना मतलब बहुत कठिन काम है। प्रेम आत्मा से होता है, ठीक है, अपने आप होता है, है ना। ये आप ये मान के चलिए कि जो चीज़ें एकदम सच्चे दिल से जुड़ती हैं ना, वही प्रेम है एट एक्चुअल, है ना। तो अभी प्रेम क्या है, ये तो अब आप इस एज में हैं कि मुझे इसको डिस्क्राइब करने की नीड नहीं है, है ना। आप लोग खुद इतने समझदार हैं कि इसकी परिभाषा आपको खुद ही पता होगी ना, क्योंकि कुछ चीज़ें जैसे मम्मी है आपकी, पापा हैं आपके, है ना, तो आप उन्हें कष्ट में नहीं देख सकते ना। आप वो, आप हमेशा शायद यही सोचेंगे कि भगवान उनको जो समस्या देनी है वो हमें दे दीजिए आप, लेकिन उन्हें नहीं दीजिए, है ना। तो बस यही प्रेम है, यही स्नेह है। पता है आपको, आप कहीं पे लड़ाई से नहीं जीत सकते हैं, प्रेम से आप जीत सकते हैं। आपकी, आपको अपना कोई काम किसी से करवाना है, ठीक है, तो आप उसे स्ट्रिक्टली कहिए, ठीक है, काम वो तब भी कर देगा, और आप उससे प्रेम से कहिए। जैसे आपको सपोज आप बड़े हैं घर पे, आपको एक बच्चे से पानी मंगवाना है, ए छोटू या ए गुड्डू या जो भी उसका नाम हो, ए पुच्चू, है ना, पानी ले आओ। आप उसको ऐसे प्रेम से बोलो, भैया जरा यहाँ आओ, बउआ पानी ले आओ, तो वो कितने अच्छे से लाएगा। और साथ में अगर आप उससे दो बार पानी मंगवाएंगे ना तो दो बार लाएगा। उससे कहोगे ए यहाँ आओ पानी ले आओ जा करके, वो आजकल एक नहीं सुनेगा, कहेगा क्यों लाऊं, वो तुरंत रिप्लाई करेगा और आपको भी खराब लगेगा, लो मैं तो बड़ा हूँ, मैं तो बड़ी हूँ, मेरी बात ही नहीं सुन रहे हैं ये तो, आजकल के बच्चे भी ना बहुत बेकार हो गए। नहीं, आप प्रेम को अपनाइए, आप अपनी वाणी में जैसे ही प्रेम लाएंगे ना, ए बेटा पानी ले आओ या ऐसे कहोगे तो वो तुरंत ले आएंगे, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं, ये किसने बताया, जे कृष्णमूर्ति ने। तो अब आप सोचिए, सोचिए उन्होंने ये बात अपने विचार कब दिए होंगे, कब इनका जन्म है, अभी आपने ऊपर पढ़ा अठारह सौ कुछ में, और आज ये क्या चल रहा है दो हज़ार इक्कीस। तो सोचिए कितना कुछ सीख सकते हैं हम, है ना। तो ये मत सोच के पढ़िए कि मुझे बस ये जाकर के पेपर में लिखना है, मुझे नंबर चाहिए, मैं B Ed first semester pass कर लूँ या फर्स्ट ईयर पास कर लूँ, बस मेरा हो गया, है ना। ऐसा नहीं करना है। आप इन चीज़ों को आत्मसात कीजिए, क्योंकि ये आपके आगे आने वाले जीवन में काम आएंगी। क्यों? क्योंकि आप इस, इस देश के भावी शिक्षक बनने वाले हैं, है ना। अब देखिए कुछ इनके क्या थे एपिस्टेमोलॉजिकल थॉट्स थे, जिसमें जे कृष्णमूर्ति के अनुसार मनुष्य में वैचारिक चिंतन एवं मनन होने की क्षमता उन्हें अन्य प्राणियों से अलग और श्रेष्ठ बनाती है। अपनी वैचारिक क्षमता से ही व्यक्ति ने गूढ़ से गूढ़ सिद्धांतों का प्रतिपादन कर बड़े-बड़े आविष्कार किए। उनके अनुसार हमारा ज्ञान भी हमारी वैचारिक क्षमता का ही परिणाम है। सामान्य मनुष्य से लेकर विद्वान और अति विद्वान एक दूसरे के अनुभवों को ग्रहण करते हैं। इसी अनुभव संग्रहण का नाम ज्ञान है। उन्होंने ज्ञान के तीन स्वरूपों को माना है। कौन कौन सा? पहला एक आप इन्होंने माना वैज्ञानिक ज्ञान, है ना, उसके बाद में सामूहिक ज्ञान, उसके बाद में व्यक्तिगत ज्ञान। तो आइए जानते हैं, देखिए वैज्ञानिक के अंतर में आपका क्या आएगा अंतर्गत, तो गणितीय, भौगोलिक, ऐतिहासिक तथा भाषा शास्त्रीय ज्ञान को प्रमुखता दी इन्होंने। इनका मानना था कि इन सभी विषयों का ज्ञान तथ्यों का विश्लेषण पर आधारित होता है। फिर उसके बाद में सामूहिक ज्ञान पूर्वजों पर आधारित ज्ञान है। पूर्वजों पर आधारित से अभिप्राय मनुष्य अपने ज्ञान एवं अनुभवों को पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित करता है और यह ज्ञान सामूहिक प्रकृति का होता है। हम्म। फिर देखिए व्यक्तिगत ज्ञान, व्यक्ति को दिन प्रतिदिन की क्रियाओं का निर्वहन करने के लिए ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है। संवेदनशीलता और ज्ञान के अभाव में उसे किसी भी चीज़ का स्पष्ट बोध नहीं होता। उनके अनुसार वास्तविक ज्ञान आंतरिक सत्ता का प्रतीक है। ज्ञान के द्वारा ही व्यक्ति का मार्गदर्शन होता है। इस प्रकार ज्ञान को चेतना द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है।
तीसरा क्या है? देखिए, आचार संहिता या मूल्य। जे कृष्णमूर्ति के दार्शनिक विचार सार्वभौमिक थे। उनका जीवन भारतीय एवं पाश्चात्य दोनों प्रकार की संस्कृतियों एवं सभ्यताओं से जुड़ा था, है ना? यानी इंडियन और वेस्टर्न कल्चर से रिलेटेड था। इसलिए उन्होंने संपूर्ण विश्व की मानवीय समस्याओं को अनुभव किया। उनका मानना था कि मनुष्य भौतिक साधन संपन्न होने के बाद भी सुखी नहीं है, वह तृष्णा, द्वेष और हिंसा के बोझ से दबा जा रहा है। उन्होंने मानव के बाहरी विकास के साथ साथ आंतरिक विकास को भी महत्व दिया। उनका विचार था कि एक ऐसे समाज का निर्माण हो जिसमें सादगी, प्रेम, तुष्टि और सहयोग की भावना हो, जिसमें सदैव प्राणी मात्र के प्रति प्रेम हो। एक ऐसे समाज का निर्माण हो जिसमें जाति, धर्म, समाज, संस्कृत आदि के आधार पर विभेद ना हो तथा सभी प्रेम और सहयोग की भावना से बंधे रहें। वे चाहते थे कि संसार का प्रत्येक व्यक्ति मुक्ति का अनुभव करे। उन्होंने कहा था, मेरे जीवन का एकमात्र उद्देश्य लोगों को उस मुक्ति और आनंद को प्राप्त करने में सहायता करना है जिन्हें मैं स्वयं प्राप्त कर चुका हूँ, और यही संपूर्ण मानवता का अंतिम लक्ष्य। जे कृष्णमूर्ति के कुछ शैक्षिक चिंतन थे, वो क्या थे कि तो देखिए कि जे कृष्णमूर्ति के दार्शनिक विचार उनके मस्तिष्क की उपज थे। उन अपने दार्शनिक विचारों द्वारा ही उन्होंने अपने शैक्षिक विचारों का प्रतिपादन किया। उनकी शिक्षा का मुख्य उद्देश्य नवीन संस्कृति और विश्व का निर्माण करना था। उन्होंने मानव बनाने के लिए शिक्षा में क्रांतिकारी परिवर्तन की आवश्यकता पर बल दिया। शिक्षा का अर्थ क्या है? तो देखिए, जे कृष्णमूर्ति की शैक्षिक विचारधारा प्रकृतिवाद से ओतप्रोत थी। उनका मत था कि प्रत्येक व्यक्ति प्राकृतिक सौंदर्य को समझे और अपने व्यक्तिगत हित के लिए उसका विनाश ना करे। उनका मानना था कि शिक्षा मात्र पुस्तकों और तथ्यों को कंठस्थ करना ही नहीं है, बल्कि शिक्षा का अर्थ है कि हम इस योग्य बने कि वृक्षों और पहाड़ियों के प्राकृतिक सौंदर्य का अनुभव कर सकें, आकाश को देख सके, पक्षियों के कलरव को सुन सके। जे कृष्णमूर्ति के अनुसार, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको एकदम एज it is लिखना होगा। क्या कि शिक्षा द्वारा ही मनुष्य को जीवन का सही अर्थ समझाया जा सकता है और शिक्षा द्वारा ही उसे अनुचित मार्ग से सन्मार्ग पर लाया जा सकता है। शिक्षा के उद्देश्य क्या है इनके हिसाब से? तो देखिए, पहला शारीरिक एवं मानसिक विकास, सबके अनुसार भी यही रहा, जैसे बहुत से फिलोसफर्स के अनुसार कि शिक्षा का उद्देश्य बालक के शारीरिक एवं मानसिक विकास में समन्वय स्थापित करना था। स्वस्थ मन के लिए स्वस्थ शरीर का होना अति आवश्यक है। दूसरी तरफ स्वस्थ मन में एवं शरीर द्वारा वह अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति कर नवीन एवं वैज्ञानिक आविष्कार कर सकेगा। सामाजिक विकास में क्या बताया गया कि कृष्णमूर्ति के अनुसार एक व्यक्ति का विकास समाज में होने के कारण वह समाज का अंग होता है। हम्म समाज के सभी लोग अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं। इस प्रकार समाज में प्रत्येक व्यक्ति की सेवा प्रदान करना ही व्यक्ति का सामाजिक कर्तव्य है। आध्यात्मिक मूल्यों का विकास, जैसे बालक में आध्यात्मिक चेतना, आत्मज्ञान, नैतिक मूल्यों का विकास करना भी उनके उनका उद्देश्य था। बालक में ऐसी क्षमता का विकास करना जिससे वह अपने विचारों एवं कार्यों का निरीक्षण कर सके। उनके अनुसार इन सभी आध्यात्मिक मूल्यों के प्रति की प्राप्ति आंतरिक स्वतंत्रता, शांति, आत्मानुशासन, धैर्य एवं ज्ञान के द्वारा ही प्राप्त किया जा सकता है। ठीक, अब देखिए सांस्कृतिक विकास, वैज्ञानिक बुद्धि का विकास, सृजनात्मकता का विकास, देखिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, ये देख लीजिएगा। क्या कि कृष्णमूर्ति जी के अनुसार बालक में सृजनात्मकता का होना अति आवश्यक है, इसलिए शिक्षा का उद्देश्य बालक में सृजनात्मकता का विकास कर उसमें स्वयं निर्णय लेने और कार्य में, कार्य को रचनात्मक बनाने की स्वतंत्रता का विकास करना था। सृजनात्मकता से उनका अभिप्राय तन, मन और आत्मा की सृजनशीलता से था। संवेदनशीलता का विकास। अच्छा, आप एक, आपको हम एक एग्जाम्पल बताते हैं। जैसे क्या हुआ, आपने एक बच, आपने अपनी क्लास के स्टूडेंट, सपोज आप टीचर बन चुके हैं और आपने अपने क्लास के बच्चों को बोला कि आपको फाइल बनानी है। अगर आप उनको पहले ही बता दें कि बेटा आपको ऐसी फाइल खरीदनी होगी, इसमें आप max to max five topics की बनाएंगे, साथ में आपको पेंसिल कलर के अलावा कुछ और नहीं यूज़ करना है और एकदम सिंपल बनानी है, तो बच्चा क्या करेगा, बस सिंपल सी बना के रख देगा, उसमें कोई क्रिएटिविटी नहीं आएगी। अब आपने एक बच्चे से कहा, आपने अपनी क्लास में कि आप सभी बच्चों को फाइल बनानी है और आपका जो one to five lesson complete हो गए, इनमें से आप किसी भी लेसन के किसी भी टॉपिक से बना सकते हैं, और बस, और आपने कुछ नहीं बताया उन बच्चों को, ठीक। अब बालक या बालिका क्या सोचेगी कि फाइल में तो मुझे मार्क्स मिलेंगे, टेन मार्क्स या ग्रेड्स मिलेंगे या जिस बेसिस पर आप बनवाएं बच्चे से, ठीक। और तो वो क्या करेगा, अपना तन मन धन आत्मा सब कुछ लगा देगा। क्यों? कि मेरी फाइल, मेरी फाइल रोहन से अच्छी बननी चाहिए, मेरी फाइल गीता से अच्छी बननी चाहिए, मेरी फाइल क्लास में सबसे अल्टीमेट बननी चाहिए, है ना। तो वो क्या करेगा, उस तो पता है क्या होगा कि जब वो फाइल बनाएगा ना तो उसमें सारी क्रिएटिविटी वो दिखा देगा। ये एकदम फैक्ट बता रहे हैं हम आपको। इसलिए कहा जाता है कि बच्चे को मतलब एकदम कैसा बनाना है आपको, सृजनात्मकता का उसके अंदर विकास हो, कुछ ऐसा बनाना है, ठीक। संवेदनशीलता का विकास होना चाहिए कि बालक में प्रकृति और मनुष्य के प्रति प्रेम उत्पन्न करो। पता नहीं, पता चला बच्चे की लड़ाई हो गई, आपने बोला क्यों, आप बच्चा आया आपके पास शिकायत लेके कि मैम मेरी इनसे फाइट हो गई, आपने बोला या सर मेरी इनसे लड़ाई हो गई, आपने अपनी उसमें कहा कि ठीक है कोई, अब आप लोग एक दूसरे से बात नहीं करेंगे। तो क्या हुआ पता है वहाँ पे वो ये जो आपने कह दिया ना कि ठीक है अब आप इनसे बात नहीं करेंगे, ये मा-, देखो हम आपको बताते हैं, ये एक बच्चा है, ठीक, ये आए आपके पास, चिंटू मिंटू है मान लो, है ना, ये बहुत, ये बहुत मजाकिया वाला बच्चा है, ये बहुत गुस्से वाला बच्चा है, ये गुस्से वाला लग भी रहा है ना, ये बहुत मजाकिया वाला बच्चा है, ठीक है। ये आए आपके पास, ये आप बैठे हैं यहाँ पे बढ़िया से, है ना, आए कि सर इन्होंने जो है मुझे मारा है, ठीक, या इनसे मेरी लड़ाई हो गई। आपने कहा एक्सक्यूज मी, आप ए, आप बी से बात नहीं करेंगे, बी आप ए से बात नहीं करेंगे, आप लोग एक दूसरे के साथ नहीं बैठेंगे। तो क्या हुआ उससे पता है, बच्चे, ठीक है, बच्चे ने कहा ओके, बच्चा तो चला गया, लेकिन आपने ये करके क्या सही किया एक बार बताइए? नहीं। क्यों? क्योंकि आपको बालक के अंदर प्रेम की भावना उत्पन्न करवानी है ना। आप अगर उन दोनों बच्चों के अंदर, ये जो दोनों बच्चे आए थे आपके पास, है ना, इनसे आप फ्रेंडशिप करवा लेते हैं, ठीक, ऐसा कुछ करते हैं कि वो दोनों एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं और ससुर साथ साथ बैठते हैं आराम से, तो वो कहा जाता कि आपने एक अच्छा काम किया ना, और यही करवाना है आपको आगे चल के। ये नहीं कि उनकी फाइट उनसे हो गई तो आपने कह दिया नहीं आप ऐसे बैठिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है ना। मेरे टीचर्स ने भी हमारे साथ यही किया है और अल्टीमेटली हम लोगों की फ्रेंडशिप करा देते थे, है ना, अगर कुछ होता था। फिलहाल तो होता ही नहीं था ऐसा कुछ। अब देखिए चरित्र का निर्माण करना कि इन्हीं के अनुसार शिक्षा का मूल उद्देश्य, अब पता है ये जो सब्जेक्ट है बीएड, बीएड में आपको ये सिखाया जा रहा है कि जब आप एक टीचर बनेंगे तो आपके अंदर क्या-क्या गुण होने चाहिए, वो सारी मेरिट्स आपके अंदर डेवलप की जा रही हैं ऐसे सब्जेक्ट्स को पढ़ा करके। आप बताइए, आप अगर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन कराएँ तो क्या आपने पहले कभी इन सब विषयों के विषय में पढ़ा है? ये तो सब चीज़ें नहीं है ना आपके लिए। तो देखिए बढ़िया से सीखिए और ये नहीं समझिए कि ये तो मेरा सिलेबस है, मुझे कंप्लीट करना है, मार्क्स लाना है, है ना, बिल्कुल दुखी दुखी होकर के। आप सोचिए आप बढ़िया कोई मोटिवेशन वीडियो देख रहे हैं या कुछ ऐसा कि जिससे आपको भी क्या मिले, मोटिवेशन मिलता रहे, आप नई नई चीज़ें सीखते रहें, बच्चों को कैसे पढ़ाना है, तो ये सब चीज़ें आपके जीवन में काम आएंगी। ठीक, व्यावसायिक प्रशिक्षण पर जो है इन्होंने अपना उद्देश्य दिया था। ठीक, उसके अंदर शिक्षा का पाठ्यचर्या के विषय में बात करें तो जे कृष्णमूर्ति के अनुसार शिक्षा का पाठ्यचर्या ऐसा हो जो मानव का संपूर्ण विकास कर उसके उद्देश्यों की पूर्ति कर सके। पाठ्यचर्या में भौतिक ज्ञान एवं व्यावसायिक शिक्षा हेतु विज्ञान एवं तकनीकी जीवन यापन हेतु व्यावसायिक प्रशिक्षण और सौंदर्य बोध एवं सृजनात्मकता के विकास के लिए कला, संगीत, रचनात्मकता का पाठ्यचर्या में स्थान होना चाहिए। शिक्षण विधियाँ यानी टीचिंग मेथड्स में क्या बताया, तो देखिए जे कृष्णमूर्ति का मानना है कि शिक्षण में शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों ही भागीदारी आवश्यक है। शिक्षण की विधि कोई भी हो परंतु उसमें ध्यान, श्रवण और शांत वातावरण की आवश्यकता होती है। इसके द्वारा ही शिक्षण को प्रभावी और सफल बनाया जा सकता है। उन्होंने शिक्षण में सबसे अधिक क्रिया पर बल दिया। वे प्राकृतिक वे प्राकृतिक पर्यावरण को शिक्षा का केंद्र बनाने और समस्त ज्ञान और क्रियाओं के साथ माध्यम से विकसित करना चाहते थे। उनका विचार था कि बालकों को अनुभव के आधार पर सीखने का प्रोत्साहन देना चाहिए और सीखने की प्रक्रिया में सह संबंध स्थापित किया जाना चाहिए। शिक्षण विधि का चयन बालक की मानसिक क्षमता के अनुसार किया जाना चाहिए। अब अध्यापक का क्या रोल होता है, तो देखिए इनके अनुसार क्या है, शिक्षा अर्थों में अध्यापक को एकीकृत मानव होना चाहिए। अध्यापक का बालकों के साथ स्नेहपूर्ण, सहानुभूतिपूर्ण व्यवहार होना चाहिए। आपको अपने स्टूडेंट्स को कैसे रखना है, तो देखिए इन्होंने बताया है कि शिक्षक छात्रों को नया जानने के लिए प्रेरित करने के साथ उन्हें स्वयं सीखने के लिए प्रेरित करें, है ना। समझ में आ रही बात? अब बताओ इसको, तो अगर मैं इस लाइन को डिस्क्राइब करना चाहूँ ना तो मैं इसे आधे घंटे दे सकती हूँ, बट मैं चाहती हूँ कि नहीं डिस्क्राइब करूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा और इतना हमें भी पता है कि अब आप कोई छोटे तो है नहीं, है ना, जो हम मुझे आपको समझाना पड़े। आप इस लाइन को खुद इतने अच्छे से समझ सकते हैं, ठीक। उनका मानना था कि श्रेष्ठ अध्यापक वही कहलाता है जो बच्चों को प्रेम व विश्वास जीत लेता है, छात्र का मार्गदर्शन कर उनकी कमियों का निवारण करे। शिक्षार्थी का क्या रोल होता है, एक स्टूडेंट का क्या रोल होता है, तो देखिए कि इनके अनुसार बालकों पर नियम, सिद्धांत अथवा मूल्य थोपने का विरोध करते थे। कृष्णमूर्ति बालक के व्यक्तित्व का आदर करते थे और उनकी चेतना के विकास पर बल देते थे, जिससे वे स्वयं नियम, सिद्धांत एवं मूल्यों का चयन करने योग्य बन सके। वे बालक अथवा शिक्षार्थी पर सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक एवं धार्मिक पूर्वाग्रहों को थोपने का विरोध करते थे। विद्यालय के विषय में क्या कहा गया, तो देखिए इनके अनुसार एक विद्यालय का अर्थ है उस स्थान से है जहाँ विद्यार्थी प्रसन्न एवं आनंदित रहता है, उसे डराया एवं धमकाया नहीं जाता है और परीक्षाओं से भयभीत ना कराया जाता। बिल्कुल सही बात कही है, ये एकदम मतलब ऐसे मानिए कि ये लाइन मेरी फेवरेट है, है ना। इनकी बातों में सबसे अच्छी बात मुझे यही लगी है। स्कूल में बच्चा बहुत अच्छा फील करे ऐसा एनवायरनमेंट होना चाहिए। अनुशासन, अनुशासन के अंतर्गत में क्या बताया कि देखिए स्वतंत्रता का अर्थ दूसरे व्यक्तियों का ध्यान में रखते हुए अपने कार्यों का संपादन करना है। स्वतंत्रता में दूसरों के प्रति नम्रता, विवेकशीलता और प्रवेश के प्रति सजगता होना आवश्यक है। इनके अनुसार जो व्यक्ति कुविचारों के साथ साथ लालच, ईर्ष्या, महत्वाकांक्षा और निर्दयता जैसे अवगुणों से मुक्त हैं, वही अनुशासित रह सकता है। अब देखिए जे कृष्णमूर्ति की शिक्षा के अन्य पक्ष, धार्मिक एवं नैतिक शिक्षा। कृष्णमूर्ति जी धर्म के पूर्व निर्धारित नियमों के पालन को धार्मिक शिक्षा कदापि नहीं मानते थे। उनके अनुसार धार्मिक शिक्षा वह है जो बालकों में दूसरों के प्रति वस्तुओं और प्रकृति के प्रति समझ पैदा करे। कृष्णमूर्ति जी बालकों को अनुशासन के परंपरागत सिद्धांतों से मुक्त करना चाहते थे। व्यावसायिक शिक्षा, स्त्री शिक्षा और जन शिक्षा के विषय में क्या कहा, तो देखिए इनके अनुसार कि यह शिक्षा पूर्ण तभी मानी जाएगी जब इसके द्वारा मानव का संपूर्ण बाह्य स्वरूप का अंतःकरण दोनों का ही विकास हो। और स्त्री शिक्षा के विषय में कहा कि इन्होंने कोई अलग से विचार नहीं प्रस्तुत किए थे, इन्होंने बस इतना कहा कि स्त्री पुरुष में कोई भेद नहीं करते थे ये, और इनके अनुसार सभी को समान शिक्षा प्रदान करनी चाहिए। जन शिक्षा के विषय में कहा कि कोई सुझाव नहीं दिया, पर ये जन जिस समाज का निर्माण करना चाहते थे वे बिना जन शिक्षा के संभव नहीं हो सकती थी। प्रौढ़ शिक्षा के विषय में क्या कहा इन्होंने, तो देखिए इनका मानना था कि आज के बदलते हुए समाज, वातावरण, परिवेश और जटिलताओं को समझने के लिए प्रौढ़ों को शिक्षित करने की आवश्यकता है। यदि वे समय अनुसार नहीं सीखेंगे तो सामाजिक एवं मानसिक रूप से पीछे रह जाएंगे और अपने वातावरण के साथ समन्वय ही नहीं स्थापित कर पा सकते हैं। प्रौढ़ शिक्षा के द्वारा व्यक्ति अपनी व्यक्तिगत समृद्धि और व्यावसायिक प्रगति कर सकता है। उनके अनुसार किसी भी आयु का व्यक्ति शिक्षा ग्रहण कर सकता है। इसके लिए केंद्र सरकार, राज्य सरकार, राज्य सरकार और राजनीतिक दलों और उनके संगठनों, जनसंचार माध्यमों और शैक्षिक संस्थाओं को निरक्षरता उन्मूलन के लिए संकल्पित होना चाहिए। जे कृष्णमूर्ति की शैक्षिक चिंतन का मूल्यांकन क्या था, तो आइए जानते हैं। तो देखिए गुण, सबसे पहले मेरिट्स की बात कर लेते हैं कि कृष्णमूर्ति जी परीक्षा उत्तीर्ण करने और उपाधियाँ प्राप्त करने को शिक्षा नहीं मानते थे। उनके अनुसार शिक्षा का संप्रदाय अंत मन तथा अंत चेतना का विकास करने से है। कृष्णमूर्ति जी ने पाठ्यचर्या में विज्ञान एवं तकनीकी, व्यावसायिक प्रशिक्षण, संगीत, कला एवं कविता को स्थान दिया था और ऐसी पाठ्यचर्या ऐसी होनी चाहिए जिसके द्वारा मनुष्य का संपूर्ण विकास हो सके। ठीक है, तो ये सारी इनकी मेरिट्स थी और जैसा अभी आपने ऊपर पढ़ा ना, वही सारी चीज़ें मेरिट्स में बताई गई हैं। और डीमेरिट्स क्या थी, आइए वो जान लेते हैं कि उन्होंने शिक्षा को साधन के रूप में परिभाषित किया था तथा उसकी प्रक्रिया के स्वरूप को स्पष्ट नहीं किया। कृष्णमूर्ति जी ने शिक्षा द्वारा अंतः मन तथा अंतः चेतना के विकास पर बल दिया है, जो सर्वथा गलत है क्योंकि शिक्षा द्वारा मनुष्य का सर्वांगीण विकास होना चाहिए। कृष्णमूर्ति जी शिक्षा द्वारा अंतः चेतना का विकास करना चाहते थे, किंतु उन्होंने पाठ्यचर्या में अंतः चेतन के विकास हेतु कोई प्रावधान नहीं किया। कृष्णमूर्ति जी द्वारा अपनाई गई अनुशासन पद्धति सही नहीं है। हमारी दृष्टि से वास्तविक अनुशासन तभी प्राप्त किया जा सकता है जब उसे स्वतंत्रता के साथ नियंत्रण भी हो। कृष्णमूर्ति जी ने कहा कि शिक्षार्थियों को सिद्धांतों के निर्माण एवं चयन की स्वतंत्रता होनी चाहिए थी, जो कि अनुचित है क्योंकि शिक्षार्थियों का बौद्धिक स्तर इतना उच्च नहीं होता कि वे सिद्धांतों का निर्माण एवं चयन कर सकें। हम्म लास्ट पॉइंट में डीमेरिट्स में क्या बताया गया कि कृष्णमूर्ति जी का यह सुझाव था कि विद्यालय शांत वातावरण में स्थापित होना चाहिए, बिल्कुल सही है, किंतु आज की परिस्थिति में ऐसा होना संभव नहीं है। ठीक, ये तो हो गए मेरिट्स और डीमेरिट्स जो आपने पढ़ लिया है जे कृष्णमूर्ति के अनुसार। सो कल हम लोग क्या पढ़ेंगे, तो हम लोग पढ़ेंगे वेस्टर्न फिलोसफर्स के बाद, उसमें बाद हम लोग पेपर टू और थ्री की क्लासेस शुरू करने की कोशिश करेंगे। बस देखो डिपेंड करता है, जैसे मान लीजिए आप हैं, ठीक है, आप क्लासेस कर रहे हैं, एक वीडियो जहाँ पे शेयर का ऑप्शन आता है, बस यहाँ पे शेयर का एक ऑप्शन है, आप शेयर पे जैसे ही क्लिक करेंगे व्हाट्सएप, टेलीग्राम, इंस्टा जो भी आप चलाते हैं सब ओपन होके आ जाएंगे। वहाँ पर जाकर के व्हाट्सएप पे मान लो है आपका फ्रेंड, उसको वो लिंक सेंड कर दो, है ना। बस इतू सा ही काम तो करने को कह रहे हैं हम। आपके जो भी फ्रेंड्स हैं आप उनको चैनल से अपडेट करवाइए। आप ये नहीं सोचिए कि अरे मैं उसको क्यों बताऊँ, मैं पढ़ लूँगा, मेरे ज़्यादा मार्क्स आ जाएंगे, उसके नहीं आएंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं सोचिए। शिक्षा एक ऐसी चीज़ है एक कि शिक्षा कहते हैं ना बांटने से बढ़ती है। आज आप उसे चैनल बताएंगे ना ये, तो मैं भी कल वो कहे कि यार भाई जैसे मान लो उसके मार्क्स आ गए, ठीक, बढ़िया बढ़िया नंबर आए आपके भी उसके भी, तो उसने तीसरे पर्सन के मान लो अगर कम आए तीसरे वाले फ्रेंड के, तो उसने उसको क्या बताया कि यार पता है इन्होंने हमको भाई चैनल बताया था, एकदम सही समय पे बताया था, आज हमारे बहुत अच्छे मार्क्स हैं, तो वो एक अलग फीलिंग देगा आपको, है ना। तो ये सब चीज़ें हैं लाइफ में, आप चीज़ों को शेयर, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मतलब आपको शेयर करना ही करना है, ये पता है अब आप इस एज में नहीं है कि हम आपको सब बातें सिखाएं, रोज़ बोलें भैया चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। मैं नहीं चाहती कि रोज़ रोज़ आपको बताऊँ, लेकिन एक यूट्यूबर की आदत हो जाती है उसको ये बताने की, मैं सच बता रही हूँ, है ना। सो ये आप, ये हमारा TELEGRAM CHANNEL है, पीडीएफ के लिए आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी वीडियो मैं बनाती हूँ तो सबसे पहले लिंक उसका इसी TELEGRAM CHANNEL पे आता है, ठीक है। आपके पास नोटिफिकेशन यूट्यूब से आए भले ना आए, अगर आपने बेल आइकन नहीं प्रेस कर रखा होगा तो नोटिफिकेशन नहीं आता होगा, वो भी प्रेस कर लीजिएगा, है ना। और बाकी बस आपसे अंत में यही कहना चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए चैनल को, तो आप लोग सब साथ में आया करिए लाइव, और कुछ दिन के बाद में और अच्छा लगने लगेगा। अगर सब चीज़ें अच्छे से चलती रहीं तो मैं एक दिन में दो क्लासेस शुरू करने का भी सोचूंगी, but it depends upon you, सब कुछ आप पे ऊपर निर्भर करता है। और हाँ, एक बात बताएं, आपको रोज़ कमेंट करना, चाहे आप thank you he comment करिए, कुछ भी कमेंट करिए करिए, क्योंकि एक कमेंट करने में मे भी बस बीस सेकंड या दस सेकंड लगता होगा, है ना। कमेंट ज़रूर करने हैं, ठीक। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो पूछिए, नहीं है तो भी ऐसे कर सकते हैं, ठीक। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी। और हाँ, एक बच्चे ने पूछा था, अब शायद वो लास्ट तक वीडियो पता नहीं कोई देख रहा है कि नहीं, बट मैं बता देती हूँ। एक बच्चे ने पूछा था, मुझे याद है कि मैम क्या पेपर ऑब्जेक्टिव होंगे या सब्जेक्टिव। तो देखिए, ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव पे मैं कुछ भी नहीं बोल पाऊँगी, क्योंकि आप, आप, आप अपने आप को मेरी जगह रख के देखिए एक बार, मुझे भी नहीं पता है ना क्यों, क्योंकि डिपेंड करता है क्या कोरोना पे। इससे पहले सारे पेपर क्या थे, सब्जेक्टिव थे। अब ये कोरोना आया तो सिर्फ पिछली बार पेपर क्या हुए, ऑब्जेक्टिव हुए, है ना। तो अब इस बार अभी लोग कह थर्ड वेव आनी है, ये होना है, वो होना है। अगर थर्ड वेव जैसी थर्ड वेव जैसी स्थितियाँ आई तो भी आपका पेपर ऑब्जेक्टिव हो, वरना सब्जेक्टिव होगा। और जो बच जो लोग कह रहे हैं कि ऑब्जेक्टिव होगा, उनसे आप कहिए कि मुझे ऑफिशियली दिखाइए कि कहाँ लिखा है ऑब्जेक्टिव होगा, है ना। कोई प्रूफ तो लाइए, बिना प्रूफ के आप किस बेसिस पे कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव होगा। और अंदाज़ा लगाना बिल्कुल गलत है, अंदाजे के बेसिस पे कोई बात नहीं कह सकते। आप हमेशा चीज़ों को मानिए तो किस पे बेस्ड मानिए, ऑफिशियली चीज़ों को मानिए, है ना। सो ये एक छोटी सी जानकारी। हमेशा खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए, सबका ध्यान रखिए और हाँ अपना भी ध्यान रखिए। Till then take care, bye bye, meet up with you in the next video.